नमस्कार किसान भाइयों, सभी किसान चाहते हैं कि जो हम कृषि उपकरण खरीदें वो काफ़ी महँगे होते हैं और उन पर यदि सरकार द्वारा हमें सब्सिडी मिल जाए तो हमारा काफ़ी अधिक पैसा बच जाता है। तो इसी पैसे को बचाने के लिए आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। उत्तर प्रदेश के किसान भाइयों के अलग-अलग मंडल में अलग-अलग डेट पे रजिस्ट्रेशन हो रहे हैं, तो किस डेट में आपको कहाँ पर रजिस्ट्रेशन आसानी से हो जाएगा, इसके लिए दोस्तों मैं इस वीडियो में जानकारी लेकर आया हूं। लेकिन उसके साथ-साथ आपको किन-किन उपकरणों पर ये सब्सिडी सरकार द्वारा मिल रही है। चैनल पर नए हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, जिससे आगे भी आपको जानकारी अच्छी देखने को मिलती रहे। तो पहले हम बात करते हैं किन किन कृषि उपकरणों पर सरकार द्वारा ये सब्सिडी मिल रही है, जिससे अगर आप इस कैटेगरी का कृषि उपकरण खरीदना चाहते हैं तो आपको आसानी से रजिस्ट्रेशन करवा करके और सब्सिडी प्राप्त हो जाएगी। क्योंकि जो सब्सिडी दी जा रही है एससी और एसटी कास्ट के किसान भाइयों को 50% और अदर किसान भाइयों को 40% सब्सिडी मिलती है। लेकिन उसके अतिरिक्त जो अलग-अलग कृषि उपकरण हैं जो महँगे होते हैं या कुछ सस्ते होते हैं तो उसके साथ कुछ और भी कंडीशन लागू होती हैं, तो वो भी आपको ध्यान देकर करना है। और कहीं ना कहीं यदि कम भी, जैसे कहीं महँगे उपकरण हैं और यदि उस पर दस हज़ार की भी छूट मिल जाती, पंद्रह हज़ार की, बीस हज़ार की, तो भी किसान भाइयों की बहुत बड़ी बचत हो जाती है, क्योंकि इतने महँगे कृषि उपकरणों को खरीदना आज के समय में काफ़ी मुश्किल हो जाता है, ख़ासतौर से मध्यम वर्गीय किसान भाइयों के लिए। तो जो कृषि उपकरण हैं जिन पे आपको छूट मिल सकती है वो हैं पशु चालित कृषि यंत्र, यानी पशु चालित जो भी कृषि यंत्र होते हैं उन सभी पे आपको ये सब्सिडी मिल रही है। विकल्प साइथ, जो ये चित्र आप देख रहे हैं तो ये इस तरह के जो विकल्प साइथ हैं इन पे भी गवर्नमेंट अब सब्सिडी देना चालू कर दिया है, जिससे खेती करना आपके लिए और भी आसान हो जाए। हस्त चालित sprayer pump, chaff cutter, drum seeder, tillage plough, light trap, disc plough, laser land leveller, potato planter और digger, sugar cane planter, thre, thresh cutter, ratoon manager, यानी शुगर केन जो प्लांटर होता है, थ्रेस कटर होता है, रैटून मैनेजर होता है, इन सब पे भी आपको सब्सिडी मिल जाएगी। Harrow, rotavator, cultivator, mini dal mill यानी जो चक्की होती छोटी वाली, उस पर भी सब्सिडी गवर्नमेंट द्वारा मिल रही है अगर आप लगाना चाहते हैं। और मिलेट मिल की जो चक्की होती है उस पर भी सब्सिडी मिल रही है। सोलर ड्रायल आयल मिल जो होता है यानी जो चक्की आयल चक्की होती है उस पर भी मिल रहा है। सोलर प्रेस पैकिंग मशीन पे भी सब्सिडी मिल रही है और रेंड वेंड प्लांटर पे भी मिल रही है। Spare dryer harvester, backhoe loader dozer, tiller, weeder, combine harvester, rice trans Planter, pump set, threshing floor, small गोदाम, अगर आप छोटा सा गोदाम बनाना चाहते हैं तो उस पर भी गवर्नमेंट सब्सिडी दे रही है। जो आप अनाज गोदाम में रखते हैं तो उस पर भी सब्सिडी मिल जाएगी। और कस्टम हार्वेस्टिंग और हाईटेक हब बनाना चाहते हैं तो उस पर भी सब्सिडी आपको मिल जाएगी। लेकिन कस्टम हार्वेस्टिंग और हाई टेक हब यदि बनाना चाहते हैं तो उसके लिए कुछ अन्य नियम शर्तें हैं, वो चीज़ें आपको ध्यान में रख करके सब्सिडी दी जाएगी। तो अब ये जिन उपकरणों पे सब्सिडी मिल रही है उसकी जानकारी तो दोस्तों मैंने दे दी है। अब किस डेट में किस मंडल में आप रजिस्ट्रेशन करवा पाएंगे जिससे आपको ये लाभ मिल जाएगा, तो देखिए दोस्तों आज है उनतीस तारीख और उनतीस ग्यारह सन दो हज़ार बाईस को झांसी और कानपुर के किसान भाई को ये लाभ मिल जाएगा अगर वो आज रजिस्ट्रेशन करवाते हैं, क्योंकि एक दिन ही रखा गया है रजिस्ट्रेशन के लिए। तो अभी जब वीडियो देख रहे हैं, नहीं किया है रजिस्ट्रेशन तो तुरंत जाइए और रजिस्ट्रेशन करवाइए जिससे आपको ये लाभ मिल सके, क्योंकि किसी विशेष कारण से थोड़ा लेट वीडियो आ रही है जिससे झांसी और कानपुर के किसान भाइयों को थोड़ी परेशानी हो सकती है। बाकी तीस ग्यारह को जो है प्रयागराज, चित्रकूट और बस्ती किसान भाइयों को ये सब्सिडी वाले रजिस्ट्रेशन हो पाएंगे। एक बारह को आजमगढ़, बरेली, आगरा और वाराणसी के किसान भाई रजिस्ट्रेशन करेंगे। दो बारह को सहारनपुर, मुरादाबाद और लखनऊ के किसान भाई रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तीन बारह को अयोध्या, गोरखपुर और मेरठ मंडल के किसान भाई रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और चार बारह को अलीगढ़, विंध्याचल और देवीपाटन के किसान भाई रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो जिन डेटों में रजिस्ट्रेशन हो रहा है आप अपने मंडल के हिसाब से इन डेटों में रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं और कृषि उपकरणों पे जो छूट मिलेगी उसको प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों ये जानकारी कैसी लगी, बाकी लाइक कीजिए या ना कीजिए, लेकिन दूसरे किसान भाइयों तक ज़रूर शेयर कीजिए जिससे उनको भी इसका फ़ायदा मिल पाए। तो बस दोस्तों आज की वीडियो इतनी ही, धन्यवाद।